चलिए गाइस, आज के वीडियो में हम जो है वो ब्लैक बॉडी रेडिएशन के बारे में देख लेते हैं। और ये जो आपका टॉपिक है B S c third year physical chemistry unit one elementary quantum mechanism का टॉपिक है। इसके अलावा इस चैप्टर के और भी नोट्स आप लोगों को physical chemistry का अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है bsc third year, वहां पर आपको जो है वो मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले हम ब्लैक बॉडी रेडिएशन समझने से पहले ये जानते हैं कि आखिर ये श्याम वस्तु क्या होता है जिसे ब्लैक बॉडी कहा जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों को एक इमेज शो हो रहा होगा। तो कोई भी रेडिएशन जब किसी बॉडी के ऊपर टकराते हैं तो थ्री कंडीशन जो है वो हमें देखने को मिलता है। जैसे आप यहाँ पे लैंप देख रहे हो, वहां से कोई विकिरणें निकल रही है जिसे रेडिएशन कहा जाता है। और सबसे पहला कंडीशन हम ये देखते हैं कि यहाँ पे हमारा कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और रेडिएशन उस ऑब्जेक्ट के ऊपर टकरा कर जो है वो परावर्तित हो जाती है, मतलब उनका जो है वो रिफ्लेक्शन हो जाता है। ये पहला कंडीशन है। सेकंड कंडीशन ये हो सकता है कि वो जो बॉडी है वो उस रेडिएशन को कम्प्लीटली अपने अंदर जो है वो अवशोषित कर ले या फिर एब्जॉर्ब कर ले। थर्ड कंडीशन ये हो सकता है जो कि आप लोगों को इमेज में शो हो रहा है, वो जो बॉडी होता है वो उस रेडिएशन को जो है वो ट्रांसमिट कर देते हैं, मतलब पारगत कर देते हैं अपने बॉडी के ऊपर से। तो ये जो है वो थ्री कंडीशन जो है वो हमें देखने को मिलता है जब कोई रेडिएशन किसी वस्तु से टकराते हैं। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं ब्लैक बॉडी की। तो ब्लैक बॉडी वह वस्तु है जो उस पर इंसिडेंट होने वाले सभी प्रकार के वेवलेंथ वाले रेडिएशन को पूर्णतः एब्जॉर्ब कर लेते हैं। मतलब यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि ब्लैक बॉडी वो बॉडी होता है जो उस पर आपतित होने वाली सभी प्रकार की रेडिएशन को, तो रेडिएशन जो है वो किसी भी वेवलेंथ का हो, मतलब जो विकिरण उनके ऊपर गिरने वाला है वो किसी भी तरंग दैर्ध्य का हो सकता है। उनके ऊपर जो भी रेडिएशन इंसिडेंट होने वाला है वो किसी भी वेवलेंथ का हो सकता है, किसी भी तरंग दैर्ध्य का हो सकता है। तो उन सभी रेडिएशन को जो है वो अपने अंदर कंप्लीटली एब्जॉर्ब कर लेते हैं। यहाँ पे आप एक और इमेज देख रहे हो जिसमें सन से आने वाले जो भी रेडिएशन है उन्हें जो है वो ब्लैक बॉडी अपने अंदर जो है वो पूर्णतः अवशोषित कर लेते हैं। और जब वो ब्लैक बॉडी उन रेडिएशन को अपने अंदर एब्जॉर्ब करते हैं तो वो ब्लैक बॉडी जो है वो गर्म हो जाता है और गर्म होने के बाद जो है वो वो एनर्जी जो है वो रिलीज करते हैं, मतलब ऊर्जा जो है वो मुक्त करते हैं। और वो जो ब्लैक बॉडी है जब बहुत ज्यादा गर्म हो जाते हैं उनके बाद वहां से जो भी रेडिएशन निकलता है, मतलब ब्लैक बॉडी ब्लैक बॉडी से जो रेडिएशन निकलता है उसे ही हम जो है वो ब्लैक बॉडी रेडिएशन कहते हैं। क्लियर हुआ आपको? चलिए नोट्स में आते हैं, और भी कुछ कुछ चीजें आपको यहाँ पे समझना है। उसके बाद ब्लैक बॉडी रेडिएशन आप लोगों को काफी से समझ में आ जाएगा।
तो एक बार डेफिनेशन आप फिर से देख लीजिए। ब्लैक बॉडी वह बॉडी है जो उस पर आपतित होने वाली सभी प्रकार के तरंग दैर्ध्य वाली विकिरणों को अपने अंदर जो है वो एब्जॉर्ब कर लेती है। ये वस्तुएं रंगहीन या रंगीन या रंगहीन विकिरणों को ना तो परावर्तित करते हैं और ना ही पारगत करते हैं। मतलब मैंने जो स्टार्टिंग में थ्री कंडीशन बताया था उसमें से केवल ये एक कंडीशन को फॉलो करते हैं, ना तो ये उस रेडिएशन को जो है वो रिफ्लेक्ट करते हैं और ना ही इसे ट्रांसमिट करते हैं, जबकि पूर्णतः अपने अंदर वो अवशोषित कर लेते हैं। मतलब ना तो वो विकिरणों को या रेडिएशन को अपने अंदर परावर्तित करते हैं और ना ही उसे जो है वो ट्रांसमिट करते हैं, जबकि उसे पूर्णतः अवशोषित कर लेते हैं। और इस प्रकार का जो बॉडी होता है वो ब्लैक बॉडी कहलाता है। ये ब्लैक बॉडी सदैव काली दिखाई पड़ती है। जो ब्लैक बॉडी होता है उसका कलर जो है वो ब्लैक कलर का होता है। गर्म करने पर सभी वस्तुएं एनर्जी विकिरित करती हैं। अगर हम किसी भी वस्तु को गर्म करते हैं तो गर्म होने के बाद वहां से जो है वो एनर्जी रिलीज होता है, लेकिन ब्लैक बॉडी द्वारा विकिरित एनर्जी सर्वाधिक होती है। अगर हम कंपेयर करें किसी अदर बॉडी को रख दें और ब्लैक बॉडी को रख दें तो वहां से जो भी एनर्जी रिलीज होगा वो ब्लैक बॉडी का जो है वो ज्यादा रहेगा। ब्लैक बॉडी को कंप्लीट रेडिएटर भी कहा जाता है। ब्लैक बॉडी को गर्म करने पर उत्सर्जित होने वाला रेडिएशन ही ब्लैक बॉडी रेडिएशन कहलाता है। हम ब्लैक बॉडी को गर्म किए, गर्म करने के बाद वहां से ब्लैक बॉडी से जो भी रेडिएशन निकल रहा है वही आपका ब्लैक बॉडी रेडिएशन कहलाता है। क्लियर होगा इसे आप लोगों को? तो ये पूरा नोट्स जो है वो आप लिख लीजिए ब्लैक बॉडी से रिलेटेड, बहुत ही ज्यादा इजी सा टॉपिक है ब्लैक बॉडी। तो ये तो हुआ गाइस ब्लैक बॉडी के बारे में। अब हम जो है वो कुछ कुछ कर्व के बारे में देखते हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है आप लोगों को। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ये जो भी वक्र है, कर्व है, वो आपको बनाना जरूरी है। यदि निश्चित टेम्परेचर पर ब्लैक बॉडी द्वारा उत्सर्जित रेडिएशन के वेवलेंथ को एक्स अक्ष तथा संगत ऊर्जा घनत्व मतलब एनर्जी डेंसिटी को वाई अक्ष पर आरेखित किया जाए तो इस प्रकार का कर्व प्राप्त होता है। देखिए मैं आप लोगों को इसे अच्छे समझा रही हूँ। यहाँ पे जो आपका एक्स अक्ष दिख रहा है उसमें हम जो है वो वेवलेंथ को लिखेंगे, मतलब ब्लैक बॉडी के द्वारा जो भी रेडिएशन निकल रहा है। मैंने कहा ना कि ब्लैक बॉडी रेडिएशन हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं, तो ब्लैक बॉडी के द्वारा जो भी रेडिएशन निकल रहा है उस रेडिएशन का वेवलेंथ मतलब उस रेडिएशन का जो तरंग दैर्ध्य है, तरंग दैर्ध्य जिसे हम लैम्डा से व्यक्त करते हैं, तो उस तरंग दैर्ध्य को हम जो है वो एक्स अक्ष पे जो है वो लिखेंगे। तो यहाँ पे जो भी वेवलेंथ है उस रेडिएशन का, उस रेडिएशन का वेवलेंथ को जो है वो हम नीचे की तरफ लिखेंगे और इधर वाई अक्ष की तरफ जो है वो हम उस रेडिएशन की एनर्जी डेंसिटी को लिखेंगे जिसे ऊर्जा घनत्व कहा जाता है।
उसके बाद हम जो है वो इसके बीच जो है वो एक ग्राफ खींचेंगे और इस यहाँ पे जो भी कंडीशन हो रहा है उसका जो टेम्परेचर है वो फिक्स टेम्परेचर, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो सिक्स थाउजेंड के, तो ये जो है वो इसका टेम्परेचर है और इसका टेम्परेचर जो है वो फिक्स है। यहाँ पे आप देख सकते हो निश्चित टेम्परेचर पर ब्लैक बॉडी द्वारा उत्सर्जित रेडिएशन का स्पेक्ट्रम, मतलब यहाँ पे जो आप लोगों को कर्व दिख रहा है वो एक प्रकार का स्पेक्ट्रम है। ब्लैक बॉडी के द्वारा जो भी रेडिएशन निकल रहा है उस रेडिएशन का हम लोग जो है वो स्पेक्ट्रम निकालते हैं और उस, उस जो भी स्पेक्ट्रम है उसे जो है वो सूक्ष्मदर्शी के द्वारा जो है वो देखा जा सकता है, मतलब प्रिज्म वगैरह से गुजारते हैं। उसके बाद जो है वो हमें उस रेडिएशन का जो है वो स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। तो ये जो आप लोगों को यहाँ पे डायग्राम दिख रहा है, निश्चित टेम्परेचर पर ब्लैक बॉडी द्वारा उत्सर्जित रेडिएशन का स्पेक्ट्रम है। तो अगर हम लोग जो है वो इसके बीच ग्राफ खींचे, किसके किसके बीच, जो हमारा रेडिएशन है उसके वेवलेंथ के बीच में और उसके एनर्जी डेंसिटी के बीच में, तो कुछ इस तरीके का जो है वो हमें वेवलेंथ प्राप्त होता है। तो ये जो आपको पॉइंट दिख रहा है ये सिक्स हंड्रेड के, तो इसका जो है वो टेम्परेचर है। यहाँ पे आप देख रहे हो अगर हम जो है वो इसके बीच ग्राफ खींचते हैं तो यहाँ पे हमें सबसे हाईएस्ट पॉइंट मिलता है और इस हाईएस्ट पॉइंट को हम जो है वो पॉइंट ए करके जो है वो नाम देते हैं। और ये जो आपका हाईएस्ट पॉइंट होता है वो लैम्डा मैक्स कहलाता है। लैम्डा मैक्स मतलब क्या होता है, सबसे जो उच्च तरंग दैर्ध्य वाला होता है। तो जो सबसे हाई हाई वेवलेंथ वाला जो पॉइंट होगा उसे हम जो है वो पॉइंट ए करके जो है वो दर्शाते हैं। तो ये जो है वो इस प्रकार से कर्व बनता है। अगर हम सेकंड डायग्राम में देखें तो ब्लैक बॉडी के द्वारा विभिन्न टेम्परेचर पर विभिन्न टेम्परेचर पर उत्सर्जित रेडिएशन का स्पेक्ट्रम, यहाँ पे हम लोग केवल एक टेम्परेचर को जो है वो दिखाए हैं, लेकिन अगर हम यहाँ पे अलग अलग टेम्परेचर को दिखाते हैं तो अलग अलग टेम्परेचर पे अलग अलग टाइप का हमें कर्व जो है वो मिलता है। तो ये अलग अलग टेम्परेचर के लिए देखिए अलग अलग कर्व जो है वो मिला हुआ है वेवलेंथ और एनर्जी डेंसिटी के बीच में। इस कर्व के बारे में हम जो है वो और अच्छे से समझेंगे। इस, इससे पहले आप लोग जो है वो इसे स्क्रीनशॉट लेकर के इसे जो है वो जरूर नोट कीजिए। अपने कर्व के कैरेक्टर इस प्रकार है, जो भी हमें कर्व मिला है उसका हम जो है वो कैरेक्टर वगैरह देखते हैं। सबसे पहला है ब्लैक बॉडी द्वारा किसी निश्चित टेम्परेचर पर उत्सर्जित रेडिएशन का एनर्जी डेंसिटी एक निश्चित तरंग दैर्ध्य पर उच्चतम होता है, जिसे चित्र में पॉइंट ए दर्शाया गया है। मैंने पहले ही बताया था कि ब्लैक बॉडी द्वारा किसी निश्चित टेम्परेचर पर उत्सर्जित रेडिएशन का जो एनर्जी डेंसिटी होता है, एक पॉइंट आता है जहां पे उस तरंग दैर्ध्य पे जो है वो सबसे उच्च होता है और उस पॉइंट को हम लोगों ने ए पॉइंट करके जो है वो दिया हुआ है। क्लियर हुआ क्या कहा मैंने? यहाँ पे फिर से आप देखिए, ब्लैक बॉडी द्वारा निश्चित टेम्परेचर पे, क्योंकि ये जो हमारा फर्स्ट वाला डायग्राम है वो क्या है, निश्चित टेम्परेचर पे है, मतलब एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे हम लोगों ने ये डायग्राम जो है बनाया हुआ है। तो उस निश्चित टेम्परेचर पे उत्सर्जित रेडिएशन, जो भी हमारे ब्लैक बॉडी से रेडिएशन निकल रहा है उसका जो एनर्जी डेंसिटी है, मतलब उसका जो ऊर्जा घनत्व है, एक निश्चित तरंग दैर्ध्य पर उच्चतम होता है। मतलब एक पर्टिकुलर वेवलेंथ पे, जैसे कि अगर इस पॉइंट पे ये हाई हुआ है तो इसका हम जो है वो वेवलेंथ देख लेते हैं कि हाँ इस वेवलेंथ पे जो है वो ये जो है वो एनर्जी डेंसिटी जो है वो हमें हाई मिला है, तो उस पॉइंट को हम जो है वो ए करके जो है वो लिखते हैं। ये आपका पहला पॉइंट है। सेकंड नंबर में देखिए, अलग अलग टेम्परेचर के लिए अलग अलग कर्व प्राप्त होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो अगर हम सेम कर्व को अलग अलग टेम्परेचर के लिए करते हैं तो हमें अलग अलग कर्व जो है वो मिलता है। आगे देखिए, ब्लैक बॉडी के द्वारा उत्सर्जित कुल ऊर्जा उस वस्तु के टेम्परेचर के अनुसार जो है वो भिन्न भिन्न होता है। तो सेम इसी चीज को जो है वो कहा गया है कि ब्लैक बॉडी के द्वारा जो भी एनर्जी जो है वो उत्सर्जित हो रही है उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंग जो है वो अलग अलग होता है, मतलब जो एनर्जी डेंसिटी है वो अलग अलग होता है। टेम्परेचर में वृद्धि के साथ उच्चतम की स्थिति कम तरंग दैर्ध्य की ओर जो है वो हटती जाती है। धीरे धीरे आप देख रहे हो ग्राफ जो है वो नीचे की ओर जो है वो आते जाता है। तो इस प्रकार से ये ग्राफ को जो है वो बनाया जाता है गाइस, और आप इसका कैरेक्टर को इस तरीके से जो है वो लिख सकते हो। क्लियर हो गई इस आज का टॉपिक। तो I hope you guys आज का वीडियो आप लोगों को समझ आया होगा। इसके अलावा इस चैप्टर के और भी नोट्स आप लोगों को चैनल में मिलेंगे तो चेक जरूर करें। And thank you so much for watching.